साजिश में सबसे पहले बात उस तानातानी की जो दुनिया का भुगोल बदल सकती है परमाणु युद्ध का इतिहास बदल सकती है खबर ये है कि अमारिका की परमाणु मिसाइल रूस की धर्टी के काफी करीब तब पहुंच चुकी है और वही रूस के विदेश मंत्राले की प्रवक्ता मारिया जकारोवा का ये कहना है कि रूस खुद को बचाने के लिए रूस परमाणु युद्ध छेड़ सकता है अमारिका और रूस के बीच ये तना बहुत बड़े खत्रे की तरफ इशारा कर रहा है बारा घंटे 24 घंटे 48 घंटे या फिर 72 घंटे के अंदर क्या बहुत बड़ा युद्ध होने वाला है क्या दुनिया में दूसरी बार परमाणू युद्ध होने वाला है अमेरिका की परमाणू मिसाइल रूस की धरती से महस 3,000 किलो मीजर दूरी तक पहुँच गई है अमेरिका की परमाणू मिसाइल रूस के इतने खरीब होने का क्या मतलब है अमेरिका की पंडोबी युएसस मिशिगन बरसो बाद रक्षन कोरिया पहुँच गई है इसके यहां पहुँचने का वीडियो क्रेमलिन में फ्रेम दर फ्रेम देखा जा रहा है पुतिन के इनर सर्किल में इस वीडियो को फरवर्ड करके देखा जा रहा है रिवाइंड करके देखा जा रहा है साथ ही साथ अक्षन कोरिया के आस्मान में अमेरिका के फाइटर जेट गरज रहे हैं धर्ती पर बारूद बरसा रहे हैं इस फोट के गुंज रूस तक सुनाई दे रही है सवाल है क्या बाइडन के निकुलियर फिटबॉल में खत्रे का अलार्म बचने वाला है क्या बिचेन में सुनक लास्ट रिजोर्ट लेटर खूलने वाले है आपकी जानकारी के लिए बता दे अगर अमेरिका के पिसिडेंट के निकुलियर फिटबॉल बचने लगे या फिर फिटेंट के पर धारमंत्री को लास्ट लेटर खूलने का नौबत आ जाए तो यह परमाडू हमले का डारेक्ट सिगनर होता है इन दोनों में से अगर एक भी हकीकत बन जाए तो परमाडू बम का बटन दप जाएगा दुनिया में रेडियेशन वार छिट जाएगी अमेरिका की नियुक्लियर मिसाइल दुश्मन देश को परमाडू बम से खाग में मिलाने के लिए निकल जाएगी नौथ अट्लांटिक महसागर में मौजूद बिजन की मिसाइल से ट्राइडेंट परमाडू मिसाइल निकलेगी दुश्मन में परमाडू तवाही लाएगी बड़ा सवाल है क्या ऐसा होने वाला है रुस्के राष्टपती वाला मिदिर पुतिने बहुत बड़ा इशारा किया है में जो पुतिने नहीं पादेथ बिजला रुसके विदेश मंत्राले की प्रवक्ता मारिया जखारोवा ने पूरा कर दिया मारिया जखारोवा का कहना है कि रूस परमाडू हथयारो का इस्तेमाल कर सकता है खुद को बचाने के लिए रूस परमाडू युद चेर सकता है दिकट पर इस्थीटियों में परमाडू हथयारो का इस्तेमाल खरूर होगा रूस के समाचार एजनसी तास के मुताविक रूस की परमाडू नीती रक्षात मग है लेकिन मुश्किल वक्त में रूस पहले भी परमाडू हमला बोल सकता है रूस को अंदेशा तो इस बात का भी है कि उक्रेण को परमाडू हधियार भी मिल सकता है खुद इनके बेहत कारीबियों में शुमार और रूस के राश्कमति प्रधानमंत्री रह चुके दिमित्री मिद्वेदेव ने दो तू कहा है कि अगर पश्रिम के देशों ने यूक्रेण को परमाडू हधियार दिये तो रूस बीना सोचे सबसे पहले परमाडू हमला करेगा तब परमाडू विश्रो युद्ध को डालना ना मुम्किन होगा पश्रिम के देश पुतिन को कम आंकने की गल्ती नहीं करें मेद्वेद्वेद्वेद्वेद्वेद्वेद्वेद्वेद्वेद्वेद्वेद्वेद्वेद्वेद्वेद्वेद्वेद्वेद्वेद्वेद्वेद्वेद्वेद्वेद्वेद्वेद्वेद्वेद्वेद्वेद्वेद्वेद्वेद्वेद्वेद्वेद् कि पोतिन ने उकलियर ट्रिगर नहीं दबाएंगे मतलब सीधा है कि परमाडू वार हिट के साथ रूस की मिसाइल कभी भी उक्रेन पर गिर सकती है मेद्वदेव रूस के कोई आम ठ्रक्स नहीं है वो पोतिन के अलावा रूस की इकलौती जिन्दा शखसियत है जिनकी उगली रूस के परमाडू बटन पे रह चुकी है पुतिन को करीबी से जानने वाले और रूस के एक पुर्व केजी भी जासूस ने बहुत बड़ी चेताउनी दी है पुर्व केजी भी जासूस की चेताउनी के मताबिक अमेरिका का वाइट हाउस लंदन का डाउनिंग स्टेट, केव का प्रेसिडेंट हाउस, ये तीनों पाव सेंटर पुतिन का टार्गेट पर हैं, दावे के मुताबिक यहां पुतिन की सेना परमाणू बम गिरा सकती है रूस के एक पुर्व केजी, भी जासूस जैक बार्सकी ने कमभीर चेटावनी दी है जैक बार्सी का दावा है कि पुतिन ने दुनिया को परमाणू उद्ध के मुहाने पर खडा कर दिया है परमाड़ युद्ध की आश्रंग काओं के बीच दुनिया खतरनाक समय का सामना कर रही है और खतरा पहले से कहीं अधिक और बड़ा हो सकता है चैक बास्की उसी केजीबी के जासूस रह चुके ही जिसके पुतिन भी जासूस थे बास्की अभी अमेरिका में रहते हैं अमेरिका में ही वो केजीबी के स्लिपर एजेंट रह चुके ही वो रूस के लिए अमेरिका में जासूसी का काम करते थी जैक बास्की साल 1978 से 1988 तक सक्रिये थी जैक बास्की का दावा है कि वो पुदिन का माइंड पढ़ना जानते हैं ऐसे में पुदिन के परमाणू हमले को लेकर जैक बास्की की चेतावनी बहुत बड़े खत्रे का अलार्म बजा रही है आगे पढ़े उसके पहले जैक बास्की के दावे को बल देने वाले और परमाणू युद्ध को लेकर रूस से मिले कुछ सिगनल को जान लीचे पुति ने अपना सबसे बड़ा नुकिलियर बॉमर टी यू वन सिक्स्टी को बेरिंट सागर के उपर उड़ाया है खबर ये है कि नौटिक देश टेनमार्क ने अपने परमाणू बंकर का दर्वाजा आम लोगों के लिए फोल दिया है परमाणू बंकर का काम लोगों को परमाणू हमले से बचाना होता है विदेश्री मेडिया के मताविक पुतिन ने तीन परमाणू एक के निकाल लिए हैं पहला एका रक्षामंती स्तरगेई शोगू कह चुके हैं कि रूस अपनी परमाणू मिसाइल की पावर को बढ़ाता रहेगा दूसरा एका है रूस सुरक्षा परिश्रत के टिप्टी चिह दिवित्र मेडवेदेव मेडवेदेव ने कह दिया है कि हम विश्र युद्ध के कागार पर पहुंच चुके हैं और पुतिन का तीसरा एका है वलामीदिर येर माको रूस में परमाडू अपरसारवी भाग के टीजी वलावीदिर यर माकोव ने कह दिया है कि रूस और अमेरिका के बीच परमाडू युद्ध की से भी वक्त हो सकता है पुतिन की ये तीनों ही के एटम बंक की बात कर रहे हैं फुतिन के ये तीनों ही के परमाड़ू युद्ध की वार्टिंग दे रहे हैं और तो और रूस ने परमाड़ू युद्ध का ट्रेलर भी दुनिया को दिखा दिया है फुतिन के परमाड़ू हमले वाले ओर्डर के बाद को दो आजए वार्टिश है रूस के ने कुलियर वोस का कमांडर ग्रीन सिगनल देगा फारिंग उफिसर बटन दबाएगा आग लगेगी धूमा उठेगा पलक छपकते ही आसमान जलने लगेगा तगन भेदी शोर गुंच उठेगा आग और धूई को चीर कर तुफानी रफ्तार से रूस की परमाणू मिसाईल चल पड़ेगी यह वो लम्हे होंगे जब पूरी दुनिया खौप से बढ़ जाएगी पुतिन के एक इशारे पर गरस्ती हुई मिसाईले आसमान को भेदती हुई अपने टार्गिट की तरफ बढ़ चलेंगी आपके जानकारी के लिए बता दें यह रूस के परमाणू युद्ध के अब धास का वीडियो है ऐसा कर पुतिन अपनी नियुक्रियर हथियारों से दुनिया को डराना चाहते थी अमेरिका के राष्टपती बाइडर को सीधा संदेश देकर पुतिन साफ कर चुके हैं कि रूस को किसी भी क्यमत पर छुपाया या डराया नहीं जा सकता को तिनकी इस बायान से ये बाद क्शी देरसाफ हो चुकी है कि उपरियन जुपे कुजी लिए वक्त परमालों भंका इस्तेमार हो सकता है पर्शोल 9 सारी 조न क कर ंनो तो पिरोस्य पुली वोहा हुआ नहीतन अ rights क्या की, आफभा na पुर्सी द्यों कर दोना आपर प्रास्त मेंथा पुर्दी श高 depicted already मέं में उलू ऊ Depois Ćप बोल चुके है पोडसं की वगर अ 내용ी अगर तो रूस भी करेगा उक्रेणी युद के लिए अमेरिका को सेमेदा चाहरा चुके हैं नेटों को चेताओं इचुके हैं तो परवाद युद का काई मर्थभा जिकर कर पूरी दुरिया को डरा चुके हैं मिमनेिस्तर अबरोन रसी यरूसातम घजने अबेस्पेचित गथ इस्पतानी रसीव हो यहार जाया जायाद आख परुद नंगा पतानी यग यद्वाद नच मोज़ा इचाहिए ठी हैं में इसले हैं उड्वाद में ज्माहरा चुद कि ए और याद इस्पारा जाब पहला के पीचे रूस की न्यूकिलियर फोस को हाई अलर्ट पर रखने के पीचे पुतिन की क्या रड़ डीती है इसे जानने से पहले पुतिन की परमाडू बंक के परिक्षण वाले सबसे बड़ी और नई धंकी के माएने समझना जरूरी है रूस के मताबिक अब रूस वो करेगा जो पिछले 33 साल में नहीं किया रूस नए परमाडू बंक का परिक्षण कर सकता है पुतिन की ये धंकी तब और खतरनाक हो जाती है जब ये ख़बर सामने आती है कि रूस में सबसे बड़े न्यूकिलियर टेस्टिंग साइट को एक्टिव कर दिया क्या है ओल रुशियन रिसर्च इंस्टिट्यूट आफ एक्स्पेमेंटल फिजिक्स व्याचे सलाओ सोलो भी वो ने दावा किया है कि अगर जुरत पड़ि तो नोवाया जमलेया में किसी भी वक्त रूस परमारू पररेक्षन कर सकता है की सबसे बड़ी न्यूक्रियो टेस्टिंग साइट में शामिल है नोवाया जमलेया रूस के उतर और योरोप के बूरब उतर में आर्क्टिक्स महा सागर में एक दूइब समू है नौाया जबलेया मौसकों से खरीब 2000 किलो मिजर दूर है साल 1954 में पहली बार नौाया जबलेया परमाडू परिक्षनस्थल को तैयार किया गया था 1990 तक रूस नहीं यहां 132 मर्तबा परमाडू परिक्षनक कर चुका था साल 1961 यहीं रूस ने आज तक का सबसे शक्तिशाली परमाडू बम जार बम का विस्फोट किया था अमेरिका के साइंटिस्ट मान रहे हैं कि अगर रूस परमाडू युद्ध की तरफ आगे बढ़ता है तो उसे तीन स्टेप में अंजाम दे सकता है और पहला स्टेप परमाडू परिक्षनका होगा सबाल है क्या परमाडू हमले का पहला राउंड शुरू होने वाला है पुदिन की न्यूकलियर वाड टास्क लिस्ट में पहले नंबर पर नया परमाडू परिक्षनका है दावे के मताबिक परमाडू परिक्षनकी तैयारी सो फिस्दी पूरी है टास्क लिस्ट में दूसरे नंबर पर टेक्टिकल न्यूकलियर बम्ट से अचैक है जिसके लिए रूस की न्यूकलियर फॉस 24 घंटे तैयार रहती है टास्क लिस्ट में दीसरे नंबर पर बड़ा परमाणू हमला है जिस पर सिर्फ और सिर्फ पुतिन ही आखरी फैसला लेंगे परमाडू युद्ध को लेकर पुतिन क्या सोचते हैं ये उनकी धंकियों से साफ हो जाता है पुतिने साफ साफ शर्ब्दों में नैटो देश को चिता चुके हैं युकरेन को जितनी लंबी दूरी की मिसाइले मिलेंगी रूस खतरे को अपनी सीमा से उतना ही दूर करतेगा पुतिन के मताबिक रूस और युकरेन का मामला लोकल था लेकिन अमेरिका और रूस के वश्मी देशों ने उसे दुनिया का मसला बना दिया एक छोटे से युद्ध को परमाणु युद्ध के मुहाने पर पहुँचा दिया है यही वज़ा है कि बेलारूस में रूस के परमाणु हत्यारों के पहुँचने का पुटिन का ऐलान और रूसके विदेश मंध्राले की प्राउकता मारिया जखारूबा का परमाणु हत्यारों के इस्तिमाल को लेकर दी गई चेतावनी बहुट खतरनाफ को जाती है व्माने रशों को गतोफे